प्रिय शिक्षार्थियों, मैंने अपने पूर्व के ऑनलाइन लेक्चर के माध्यम से मनोविज्ञान के स्कूलों का शिक्षा में क्या योगदान है, इसके जो डिफरेंट स्कूल्स हैं, संरचनावाद, प्रकारवाद, व्यवहारवाद, मनोविश्लेषणवाद, जेस्टाल्ट मनोविज्ञान के अंतर्गत सर्वप्रथम इसकी प्रस्तावना, उद्देश्य, मनोविज्ञान के विभिन्न संप्रदाय, संरचनावाद क्या है, संरचनावाद का शिक्षा में क्या योगदान है, प्रकारवाद क्या है, प्रकारवाद का शिक्षा में क्या योगदान है, व्यवहारवाद क्या है, व्यवहारवाद का शिक्षा में क्या योगदान है, इसके संबंध में जानकारी प्रदान की। आज मैं पुनः आपको मनोविज्ञान के स्कूलों का शिक्षा में योगदान के जो रेस्ट स्कूल्स हैं, जिनमें मनोविश्लेषणवाद, जेस्टाल्ट मनोविज्ञान, हार्मोनिक मनोविज्ञान के संबंध में चर्चा करेंगे। तो आज मैं आपको विभिन्न स्कूलों के अंतर्गत आने वाले एक विशेष, एक महत्वपूर्ण संप्रदाय मनोविश्लेषणवाद के संबंध में जानकारी प्रदान करेंगे। मनोविश्लेषण का प्रयोग मनोविज्ञान में तीन अर्थों में होता है। एकदम क्लियर है कि मनोविश्लेषण का प्रयोग मनोविज्ञान के क्षेत्र में तीन अर्थों में किया जाता है। मनोविश्लेषण मनोविज्ञान का एक स्कूल है। मनोविश्लेषण व्यक्तित्व का एक सिद्धांत है तथा मनोविश्लेषण चिकित्सा की एक विधि है। ये यह एक चिकित्सीय विधि भी कही जा सकती है। मनोविज्ञान को एक स्कूल के रूप में मनोविश्लेषण की स्थापना सिगमंड फ्रायड महोदय ने 1856 से लेकर 1932 द्वारा नैदानिक परिस्थितियों में की गई।
मनोविज्ञान पर इस स्कूल का काफ़ी प्रभाव पड़ा। व्यवहारवादियों द्वारा व्यवहार की व्याख्या करने में अप्रेक्षणीय मानसिक बलों को पूर्णतः अस्वीकृत कर दिया गया था। वहीं फ्रायड महोदय ने ऐसे अदृश्य एवं अचेतन मानसिक बलों को मानव प्रकृति एवं व्यवहार को समझने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बताया है। अब मनोविश्लेषणवाद की क्या-क्या विशेषताएं हैं वो वन बाय वन मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। इसकी पहली विशेषता के रूप में स्थलाकृतिक संरचना। फ्रायड ने मन के तीन स्तरों का वर्णन किया है। आप जानते भी होंगे, सुना भी होगा, फिर भी मैं इस ऑनलाइन क्लास में आपके समक्ष उसे पुनः प्रस्तुत कर रहा हूँ। जैसे जो चीज़ आपके अचेतन मन में हो वो चेतन में आ सकें। नंबर वन चेतन, नंबर दो अर्धचेतन और नंबर तीन अचेतन। चेतन क्या है? मन के चेतन अवस्था में वैसी अनुभूतियां संचित होती हैं जिससे व्यक्ति वर्तमान समय में पूर्णतः अवगत रहता है। अर्धचेतन की स्थिति क्या है? इस अवस्था में वैसी अनुभूतियां संचित होती हैं जिसमें व्यक्ति वर्तमान समय में अवगत तो नहीं रहता, परंतु थोड़ा प्रयास करने पर उससे अवगत हो सकता है। अचेतन इस अवस्था में वैसी अनुभूतियां संचित होती हैं जिनसे व्यक्ति वर्तमान समय में अवगत तो नहीं रहता है, परंतु थोड़ा प्रयास करने पर उससे अवगत हो सकता है। अचेतन में वैसी अनुभूतियां, इच्छाएं आदि होती हैं जो कभी चेतन में थीं, लेकिन प्रायः असामाजिक होने के कारण चेतन से दमित कर दी गईं और अचेतन स्तर पर चली गईं। फ्रायड ने चेतन, अर्धचेतन एवं अचेतन में से अचेतन को सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना है। इससे यह भी ज्ञात होता है कि व्यक्ति का व्यवहार अचेतन की प्रेरणाओं द्वारा निर्धारित होता है। इसके संरचनात्मक मॉडल के संबंध में अब हम चर्चा करेंगे। फ्रायड ने मानव व्यक्तित्व के तीन भाग बताए हैं। ये तीन भाग क्रमशः उपाह, अहम एवं पराह हैं। उपाह क्या है, इसके संबंध में मैं आपके समक्ष जानकारी प्रस्तुत कर रहा हूँ। उपाह, उपाह मूल प्रवृत्तियों का भंडार होता है और यह आनंद के नियम द्वारा संचालित होता है तथा ये पूर्णतया अचेतन होता है। उपाह केवल आनंद प्राप्त करना चाहता है, अतः उपाय में जो इच्छाएं उत्पन्न होती हैं उनका मुख्य लक्ष्य सुख की प्राप्त करना होता है, चाहे वह इच्छा सामाजिक दृष्टि से उचित हो या अनुचित, अथवा नैतिक हो तथा अनैतिक, उनके व्यक्तित्व में परिलक्षित होती ही है। अहम व्यक्तित्व का कार्यपालक होता है तथा यह वास्तविकता के नियम द्वारा संचालित होता है। अहम को समय तथा वास्तविकता का ज्ञान होता है। पराह के अंतर्गत पराह व्यक्तित्व का नैतिक कमांडर होता है। हम कह सकते हैं कि जो पराह है वो जो मेरा व्यक्तित्व है उसका एक नैतिक कमांडर है। यह नैतिकता के नियम द्वारा संचालित होता है। पराह आदर्शों एवं नैतिकताओं का भंडार होता है तथा बच्चों के समाजीकरण में यह प्रमुख भूमिका निभाता है। दुश्चिंता एवं मनोरचनाएं। फ्रायड के अनुसार दुश्चिंता एक दुखद अवस्था है जो व्यक्ति को आने वाले खतरों से आगाह करता है। इन्होंने दुश्चिंता के तीन प्रकार बताए: वास्तविक दुश्चिंता, तंत्रिका तापी दुश्चिंता तथा नैतिकता संबंधी दुश्चिंता। वास्तविक दुश्चिंता बाह्य वातावरण में मौजूद खतरों जैसे आग, सांप, भूकंप आदि से जब व्यक्ति में चिंता उत्पन्न होती है तो उसे वास्तविक दुश्चिंता कहते हैं। अब तंत्रिका तापी दुश्चिंता क्या है? इसमें व्यक्ति को उपाह प्रवृत्तियों से खतरा उत्पन्न हो जाता है। नैतिकता संबंधी दुश्चिंता, इसमें अहम को पराह से दंडित किए जाने की धमकी मिलती है। ऐसी परिस्थिति में व्यक्ति में आत्मदोष, लज्जा आदि जैसे मानसिक स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इन चिंताओं से बचने के लिए व्यक्ति विभिन्न तरह की मनोरचनाओं का सहारा लेता है। इन मनोरचनाओं में दमन, युक्त्याभास, प्रक्षेपण, आत्मीकरण आदि मुख्य हैं। मनोविश्लेषणवाद क्या है, इसके अर्थ इत्यादि को समझने के पश्चात मनोविश्लेषणवाद का शिक्षा में क्या योगदान है, इसमें मैं वन बाय वन आपको बताने का प्रयास करूंगा। इसका पहला योगदान के रूप में शिक्षा में अचेतन प्रेरणाओं का अधिक महत्व बताया गया है। इससे शिक्षार्थियों के उन व्यवहारों को समझने में शिक्षा मनोविज्ञान को अधिक मदद मिलती है जो ऊपर से देखने में बिना कारण के लगते हैं। बालक द्वारा किया गया कोई भी कार्य जिसे बालक व्यक्त नहीं कर पाता है, इन्हीं अचेतन को प्रेरणाओं में छिपा रहता है।
मनोविश्लेषणवाद ने शिक्षा मनोवैज्ञानिकों को समस्यात्मक बालकों के कारणों तथा इन्हीं बच्चों को पुनः समायोजित करने में मदद दी है। इस वाद ने शिक्षा प्रक्रिया में संवेगों की भूमिका पर विशेष बल दिया है। इसके चौथे योगदान के रूप में व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास में स्वतंत्र भावनाओं की अभिव्यक्ति का विशेष महत्व होता है। मनोविश्लेषणवाद ने इस स्वतंत्रता पर विशेष बल डाला। बाल्यकालीन अनुभवों का मानव व्यक्तित्व पर विशेष प्रभाव होता है। इसी कारण शिक्षा मनोवैज्ञानिकों ने बाल्यकालीन शैक्षिक व्यवस्था पर विशेष बल दिया है। विद्यार्थी जीवन में अध्यापक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। विद्यार्थियों के साथ बने अध्यापक के अंतर्वैयक्तिक संबंध में ही उनके व्यवहार को प्रभावित करते हैं और जीवन के प्रति धनात्मक अभिवृत्ति विकसित करने में मदद करता है। अतः अध्यापकों का व्यवहार विद्यार्थियों के प्रति, अपने शिक्षार्थियों के प्रति धनात्मक होना चाहिए। विभिन्न प्रकार के संप्रदायों के संबंध में अभी तक मैंने आपके समक्ष प्रकाश डाला, परंतु अब जिस संप्रदाय के विशेष विषय में मैं चर्चा करना चाहता हूँ वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा में इसका क्या योगदान है, इसके संदर्भ में मैं आपके समक्ष चर्चा करना चाहता हूँ। जेस्टाल्ट मनोविज्ञान। जेस्टाल्ट क्या है, जेस्टाल्ट मनोविज्ञान की क्या अवधारणा है, जेस्टाल्ट मनोविज्ञान की खोज किसने की, जेस्टाल्ट मनोविज्ञान का शिक्षा में क्या योगदान है, इस संदर्भ में मैं अब अपने इस लेक्चर के माध्यम से आपके समक्ष अपने विचार प्रस्तुत करूंगा। जेस्टाल्ट मनोविज्ञान की स्थापना जर्मनी में मैक्स वर्दाइमर द्वारा 1912 ईस्वी में की गई। इस स्कूल के विकास में दो अन्य मनोवैज्ञानिकों कर्ट कोफका अठारह सौ सत्तावन उन्नीस सौ इकतालीस तथा वोल्फगैंग कोहलर अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सड़सठ ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस स्कूल की स्थापना वुंट व टिचनर की आणविक विचारधारा के विरोध में हुआ था। इस स्कूल का मुख्य बल व्यवहार में संपूर्णता के अध्ययन पर है। इस स्कूल में अंश की अपेक्षा संपूर्ण पर बल देते हुए बताया गया कि यद्यपि सभी अंश से मिलकर संपूर्णता का निर्माण करते हैं, परंतु संपूर्णता की विशेषताएं अंश की विशेषताओं से भिन्न होती हैं। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों ने इसे गेस्टाल्ट की संज्ञा दी, जिसका अर्थ प्रारूप, आकार या आकृति बताया। इस स्कूल द्वारा प्रत्यक्षण के क्षेत्र में शोध किए गए हैं। प्रत्यक्षण के अतिरिक्त इन मनोवैज्ञानिकों ने सीखना, चिंतन तथा स्मृति के क्षेत्र में काफ़ी योगदान दिया है। प्रत्यक्षण क्या है, इस संदर्भ में मैं आपको अब चर्चा करूंगा। प्रत्यक्षण के क्षेत्र में किए गए प्रयोगों ने गेस्टाल्ट मनोविज्ञान के महत्व को बढ़ा दिया है। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों ने प्रत्यक्षण के निम्न सिद्धांत बताए या प्रत्यक्षण के निम्नलिखित सिद्धांत बताए, जिसमें पहला सिद्धांत प्रैगनांज का नियम। इस नियम को उत्तम आकृति का नियम भी कहा जाता है। यह नियम इस बात को इंगित करता है कि व्यक्ति देखे गए उद्दीपनों को एक संतुलित आकृति के रूप में प्रत्यक्षण करता है, जबकि उद्दीपन पैटर्न इतना संतुलित नहीं भी हो सकता है। दूसरा, समानता का नियम। समानता का नियम को आप इस चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। समानता का नियम को समझने से पूर्व आप इस चित्र पर फोकस करें, ध्यान दें, तो आपको स्थिति अपने आप स्पष्ट हो जाएगी। इस नियम में इस बात पर बल डाला गया है कि वस्तु जिनकी संरचना समान होती है उसे व्यक्ति एक साथ संगठित कर एक प्रत्यक्षणात्मक समग्रता के रूप में प्रत्यक्ष करता है या अभिव्यक्त करता है। दूसरा है समीप्यता का नियम। समीप्यता का नियम के संदर्भ में इस चित्र को आप ध्यान से देखें, यह क्या कहना चाहता है वो अपने आप स्पष्ट है। इस नियम के अनुसार वे सभी वस्तुएं जो समय तथा स्थान में एक दूसरे से नज़दीक होते हैं उसे व्यक्ति प्रत्यक्षणात्मक रूप में संगठित कर प्रत्यक्ष करता है। आपने अगले नियम के रूप में निरंतरता का नियम दिया। निरंतरता के नियम को भी इस चित्र के माध्यम से समझा जा सकता है। इस नियम के अनुसार वस्तुओं में एक दिशा में आगे बढ़ते रहने की निरंतरता बनती, बनी रहती है। उसे व्यक्ति एक संगठित आकृति वाला तस्वीर के रूप में प्रत्यक्षण करता है।
अब मैं आपको आकृति पृष्ठभूमि का नियम के संदर्भ में बताने का प्रयास करूंगा। यह नियम इस तथ्य पर बल डालता है कि प्रत्यक्षण किसी आकृति के रूप में संगठित हो जाती है जो एक निश्चित पृष्ठभूमि पर दिखाई देती है। आकृति का एक मुख्य गुण यह भी होता है कि यह स्पष्ट एवं उत्कृष्ट होती है तथा पृष्ठभूमि तुलनात्मक रूप से अस्पष्ट एवं अनुकृष्ट होते हैं। पलटावी आकृति में आकृति कभी पृष्ठभूमि में और पृष्ठभूमि कभी आकृति के रूप में पलटते हुए दिखाई पड़ते हैं। सीखना के संदर्भ में मैं आप गेस्टाल्टवादियों का क्या विचार है इस संदर्भ में चर्चा करूंगा। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों ने सीखने के क्षेत्र में अनेक महत्वपूर्ण प्रयोगात्मक अध्ययन करके सीखने की एक नई अंतर्दृष्टि प्रदान की है। इन लोगों ने स्पष्ट किया कि प्राणी प्रयत्न और भूल से नहीं बल्कि सूझ से सीखता है। सूझ व्यक्ति में किसी समस्या का समाधान करते समय या किसी पाठ को सीखते समय प्रायः अचानक विकसित होती है। सूझ सोच के नहीं, सूझ सहसा आपके विचारों में आती है, आपके मन मस्तिष्क में आती है और आप किसी कार्य को सीख लेते हैं। और व्यक्ति उद्दीपनों के बीच के संबंधों के अर्थपूर्ण संबंध को समझ जाता है। इससे सीखने की प्रक्रिया में तेजी आ जाती है। इसलिए गेस्टाल्टवादियों का मत था कि सीखना भी अचानक होता है। जीवन में जो सीखने की प्रक्रिया चलती है वो अचानक एक्सीडेंटली हो जाती है, न कि अभ्यास के साथ क्रमिक ढंग से धीरे-धीरे होता है। अब चिंतन के संबंध में गेस्टाल्टवादियों का क्या मत है, इस संदर्भ में मैं अपने इस लेक्चर के माध्यम से आपको बताने का प्रयास करूंगा। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों ने चिंतन के क्षेत्र में अध्ययन कर शिक्षा मनोविज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी तथ्य प्रदान किए हैं। वर्दाइमर महोदय ने चिंतन प्रक्रिया का वैज्ञानिक अध्ययन किया। उनके अनुसार चिंतन का अध्ययन समग्रता के रूप में किया जाना चाहिए। समस्या का समाधान समग्रता से अंश की ओर बढ़ना चाहिए। वर्दाइमर ने चिंतन के तीन प्रकार बताए, ए, बी तथा वाई। ए प्रकार का चिंतन एक प्रकार का उत्पादी चिंतन है, जिसमें बालक लक्ष्य तथा उस पर पहुंचने के साधनों के बीच सीधा संबंध स्थापित कर पाता है। इस तरह के चिंतन में बालक समस्या के विभिन्न पहलुओं का पुनर्संगठन करने में समर्थ हो पाते हैं। वाई प्रकार का चिंतन ऐसा चिंतन है जिसमें प्रयत्न एवं भूल की प्रधानता होती है।
तथा समस्या के विभिन्न पहलुओं का आपसी संबंध बिना किसी समझे बूझे ही बालक उनका समाधान करना प्रारंभ कर देते हैं। वाई प्रकार का चिंतन अधिक होने से ए प्रकार का चिंतन स्वभावतः कम हो जाता है। बी प्रकार का चिंतन ऐसा चिंतन है जो अंशतः उत्पादी तथा अंशतः अनुत्पादी व यांत्रिक होता है। अब स्मृति के संबंध में गेस्टाल्टवादियों का क्या मत है, इस पर भी चर्चा करेंगे। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों ने स्मृति के क्षेत्र में प्रत्यक्षण के नियमों का उपयोग किया है। इन्होंने स्मृति को एक गत्यात्मक प्रक्रिया माना है, जिसमें समय बीतने के साथ-साथ कई तरह के क्रमिक परिवर्तन होते रहते हैं। ऐसे क्रमिक परिवर्तन प्रत्यक्षणात्मक संगठन के नियम के अनुरूप होते हैं। विभिन्न प्रयोगात्मक अध्ययनों से इस बात की पुष्टि मनोवैज्ञानिकों ने की है। गिब्सन, बार्टलेट 1932 एवं आलपोर्ट एवं पोस्टमैन उन्नीस सौ सैंतालीस ने अपने प्रयोगों से यह स्पष्ट किया कि मूल सामग्रियों की धारणा में समय बीतने के साथ विकृति होती है, परंतु इस विकृति का स्वरूप ऐसा होता है जिससे मूल सामग्रियों का स्वरूप पहले से कुछ उन्नत हो जाता है। शिक्षा मनोवैज्ञानिकों को गेस्टाल्टवादियों के इस योगदान से स्मृति के स्वरूप को समझने में काफी मदद मिली। इसी कारण इन लोगों ने स्मरण के स्वरूप को पुनरुत्पादक न कहकर रचनात्मक कहा है। अब गेस्टाल्ट मनोविज्ञान के संबंध में इसकी अवधारणा इत्यादि पर प्रकाश डालने के बाद गेस्टाल्ट का शिक्षा में क्या योगदान है, इस संदर्भ में वन बाय वन चर्चा करेंगे। गेस्टाल्टवादियों ने प्रत्यक्षण के नियमों का प्रयोग सीखने के क्षेत्र में भी किया। अतः अध्यापक को चाहिए कि वह शिक्षार्थियों के सामने विषय सामग्री को पूर्ण रूप में प्रस्तुत करे। दूसरे योगदान के रूप में व्यक्तित्व विकास में वातावरण की अग्रणी भूमिका पर बल दिया। अतः स्कूल का वातावरण ऐसा होना चाहिए कि जो कि बच्चे के व्यक्तित्व विकास में सहायक हो सके।
शिक्षार्थियों में सूझ उत्पन्न करने पर बल दिया, ताकि जो मेरा लर्नर है, जो मेरे शिक्षार्थी हैं, समस्यात्मक परिस्थिति का समाधान सूझ विधि से करके सीख सकें। अगले योगदान के रूप में अध्यापकों को विद्यार्थियों के विचारों को जानने व समझने का प्रयास करना चाहिए। अपने विचारों को उन पर लाद कर विद्यार्थियों के प्रत्यक्षण को प्रभावित नहीं करना चाहिए। अध्यापक को पठन सामग्री रुचिपूर्ण तथा समझ आने योग्य रूप में शिक्षार्थी के समक्ष रखनी चाहिए या प्रस्तुत करनी चाहिए। जो भी निर्देश दिए जाएं, शिक्षार्थियों को जो भी निर्देश दिए जाएं या जो भी कहा जाए या जो भी प्रश्न या जो भी असाइनमेंट उनके सम्मुख प्रस्तुत किए जाएं, वो अर्थपूर्ण होने चाहिए। अध्यापक को विद्यार्थियों के समक्ष सूचनाएं इस तरह संगठित करके प्रस्तुत करनी चाहिए कि विद्यार्थी नए व पुराने अनुभवों की स्वयं विवेचना करके उन्हें समझने योग्य हो जाएं। प्रिय शिक्षार्थियों, अभी तक इस अध्याय में मैंने आपको मनोविज्ञान के डिफरेंट स्कूल के अंतर्गत संरचनावाद, प्रकार्यवाद, व्यवहारवाद, मनोविश्लेषणवाद, गेस्टाल्टवाद के संबंध में जानकारी प्रदान की। अब मनोविज्ञान के स्कूलों का शिक्षा में क्या योगदान है, इसके अंतर्गत आने वाले एक अन्य स्कूल्स के विषय में जानकारी प्रदान करेंगे, जिसे हम हार्मिक मनोविज्ञान के नाम से जानते हैं। हार्मिक मनोविज्ञान की स्थापना विलियम मैकडूगल ने की थी। उन्होंने ग्रीक शब्द हार्मे से हार्मिक बताया, जिसका अर्थ होता है वृत्ति। मैकडूगल ने मानव व्यवहार की जो व्याख्या व्यवहारवादियों द्वारा दी गई, उसका विरोध करते हुए बताया कि वृत्ति उद्देश्यपूर्ण होती है। उनका विचार था कि उद्देश्य या लक्ष्य व्यक्ति को संबंधित अनुक्रिया करने के लिए बिना किसी तरह के आभास पैदा किए हुए ही प्रेरित करता है, जबकि कभी-कभी एक अस्पष्ट आभास व्यक्ति में उत्पन्न हो जाता है। इन्होंने उद्देश्यपूर्ण व्यवहार की निम्नांकित चार विशेषताओं का वर्णन किया है। नंबर वन, उद्देश्यपूर्ण व्यवहार अपने आप होता है। अन्य शब्दों में कोई उद्देश्य या लक्ष्य को देखकर व्यक्ति स्वतः संबंधित अनुक्रिया कर देता है।
उद्देश्यपूर्ण व्यवहार का प्रभाव लक्ष्य पर पहुंचने के कुछ देर बाद भी प्राणी में बना रहता है। तीसरे पॉइंट के रूप में उद्देश्यपूर्ण व्यवहार में प्राणी एक के बाद एक क्रियाएं व्यक्ति तब तक करता रहता है जब तक कि वह लक्ष्य पर पहुंच न जाए। चौथे पॉइंट के रूप में उद्देश्यपूर्ण व्यवहार अभ्यास से उन्नत बनता है। मैकडूगल ने उद्देश्यपूर्ण व्यवहार करने के पीछे छिपी शक्ति को मूल प्रवृत्ति कहा है। मूल प्रवृत्ति व्यक्ति में एक जन्मजात मनोदैहिक प्रवृत्ति होती है जो व्यक्ति की कोई उद्देश्यपूर्ण क्रिया करने के लिए बाध्य करती है। मैकडूगल ने प्रमुख सात मूल प्रवृत्तियां बताईं जो किसी न किसी संवेग से जुड़ी होती हैं। वे प्रमुख सात मूल प्रवृत्तियां तथा उनसे संबंधित संवेग निम्नांकित हैं। इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, मूल प्रवृत्ति एवं संवेग। नंबर वन, मूल प्रवृत्ति स्वीकृति, संवेग विरक्ति। दूसरी मूल प्रवृत्ति लड़ाई, संवेग क्रोध। तीसरा मूल प्रवृत्ति आत्मदृढ़ कथन, संवेग उल्लास। चौथा मूल प्रवृत्ति उत्सुकता, संवेग अचरज। पांचवा मूल प्रवृत्ति मातृत्व पितृत्व, संवेग नरम संवेग। छठा मूल प्रवृत्ति आत्म अपमान, संवेग के अंतर्गत नकारात्मक आत्मभाव। मूल प्रवृत्ति के अंतर्गत अंतिम उन्मुक्ति और संवेग डर है। हार्मिक मनोविज्ञान का शिक्षा में योगदान। शैक्षिक परिस्थितियों में हार्मिक मनोविज्ञान द्वारा प्रतिपादित मूल प्रवृत्तियों के सिद्धांत द्वारा बालकों के मूल प्रवृत्तिक व्यवहारों को समझने में काफ़ी सहायता मिली है। टारेंस उन्नीस सौ पैंसठ के अनुसार शिक्षक को शिक्षार्थियों द्वारा वर्ग में किए जाने वाले मूल प्रवृत्ति से संबंधित स्वाभाविक व्यवहार को समझने में मदद मिलती है। साथ ही साथ इन शिक्षार्थियों के विभिन्न तरह के संवेगात्मक व्यवहार जैसे साथियों के साथ क्रोध करना, साथियों के साथ मिलजुल कर रहना, शिक्षार्थियों के साथ मिलजुल कर खुशी मनाना, अपने को स्वयं दोषी मानना आदि व्यवहारों के कारणों को भी समझने में काफ़ी मदद मिलती है। मूल प्रवृत्ति के सिद्धांत ने विद्यार्थियों के व्यवहार को समझने योग्य बनाया है। प्रिय शिक्षार्थियों, आज के इस लेक्चर के माध्यम से मैंने आपको मनोविज्ञान के स्कूलों का शिक्षा में क्या योगदान है उस पर विस्तृत चर्चा की। हमें पूर्ण विश्वास है कि मेरे इस लेक्चर के माध्यम से आप कुछ सीख सके होंगे, समझ सके होंगे, आपके ज्ञान में अभिवर्धन हुआ होगा।
इसके अलावा फिर भी आपको कोई समस्या हो, जटिलता हो, किसी पार्ट को समझने में असुविधा नज़र आ रही हो, तो आप मुझसे उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय मुख्यालय पर आकर शिक्षा विद्या शाखा में सीधे संपर्क कर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप दूर दराज में रहते हो और आने में अक्षम हो, ऐसी स्थिति में चैट बॉक्स में मैसेज के माध्यम से अपनी समस्या को भेजकर उसका निदान प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपने ऐसा किया तो मुझे खुशी होगी। आपने मेरे लेक्चर को ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.